Hello students, good morning to all, welcome to my class in Standard 4th English 2, Unit Number 14, Adjectives, Degrees of Comparison Okay, adjective after learn कर लिया है already, adjectives किसको बोलते है, adjectives है वो ऐसे words है जो नाम को डिस्क्राइब करते हो है ना तो जो नाम को डिस्क्राइब करें उसको हम adjective बोलेंगे, okay, adjective है वो क्या है, describing words है, है ना अब हम adjective है उसको, as a comparison हम यहाँ पे लान करेंगे कि क्या degrees of comparison कि comparison कितनी degree में किया जाता है, कितनी मात्रा में किया जाता है, बोलान करेंगे, okay तो यहाँ पे मैं कुछ sentence लिए हूँ, वो आप read करो और समझो, okay, तो as a strong boy, कैला sentence है यहाँ पे आपको, as a strong boy है, यहाँ पे as a boy है, पर कैसा है, strong है, तो strong है, तो इसको boy को describe करता है, नाउन को describe करता है, बोलान के सारव में आता है, और यहाँ पेचर strong है, बोलान को describe करता है, इसको बली stronger देखो, बली stronger देखो, यहाँ पे strong का हो गया, stronger, third है, अनी लिस्ते strongest देखो यहाँ पे है, strongest, okay, as a strong is a strong boy, बली इस्ते stronger देखो, और अनी लिस्ते strongest of the three, यानि कि असोख है, वो एक strong boy है, second में देखो तो, बली है वो असोख से stronger है, यानि ज्यादा strong है, third में लिस्ते strongest of the three, अनील है वो तीनों में से, यानि असोख बली और अनील, तीनों में से अनील है, वो सबसे ज्यादा strong है, है ना, तो पहले बली और असोख, बली है वो असोख से ज्याद है, यानि ये बली और असोख दोनों के बीच में comparison किया दया है, strong, जो quality है वो दोनों में same है, ये भी strong है, ये भी strong है, लेकिन दोनों में से बली है, वो ज्यादा strong है, ये जो quality है, वो उससे थोड़ी higher है, बली के अंदर असोख कुलदा उसकी हायर वात्रा में हैं हायर इमें फिर इसमें अले से श्थांग हो और ne कर से नीघरी तरिमित पहले संटेस्स में कोई हो हो रहा है सिंपली कहां गया है कि असलों कहें हो स्ट्रॉंग होए है कि सेटाइड लोगों के बीच में कोई एक क्वालिटी को लिंकर कंपेरिजन किया गया है और फार्ड जो है उसमें मोर्दें टू पर्शन दो लोगों से ज्यादा पर्शन यारी यहां पे तीन है तो तीन की बीच में कंपेरिजन किया गया है एकी कौली इसमें यहीं स्ट्रॉंग यह स्ट्रॉंग और स्ट्रॉंग। क्वालिटी सभिमें सेम है यहांरि तीनों में अलग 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 grupp काई कि पीच मैं पैरिक व् содерж क में comparison की अगया है na comparison एकली quality है नेकिँ सभी में क्वारिटी की degree है मात्रा है वो अलग-अलग है इसलिए हम इसको बोलेंगे degrees of comparison क्या बोलेंगे degrees of comparison तो यहाँ पे three type wonder degrees of comparison है पहली है वो है super effective degree sorry पहली है वो positive degree को Guys कोई बींग अधिया जाता है जिसमें कोई भी कामपेरिजन नहीं किया जाता है उसको हम बोलेंगे comparative degree और third time more than two person or things दो लोगों और दो things के जादा लोगों के बीच में और things के बीच में comparison किया चाहिए तो उसको हम बोलेंगे superlating degree ओके तो पहले ये examples दिख लो तो यहांपे जो एक्जेक्टिव है strong तो इस एक्जेक्टिव की three form दो देए यहांपे strong दूसरा form है stronger और third form है हो strongest strongest okay एक्जेक्टिव के इतने form होगा है one two or three three form यानि आपे three degrees of comparison होती है है ना इतनी degree में comparison होता है three degrees में कौन कोई सी positive comparative and similarity okay तो यह जो strong है वो है strong क्या बालेंगे अस्वी जो strong बहुत यह strong है वो positive degree में है है ऐसा बोलेंगे इसमें बहुत है stronger देने सब्सक्रों stronger है वो comparative degree में है ऐसा हम बोलेंगे और अनी इस दे आपने सब्सक्रों तो यह strongest है वो सुपर लेंगे देगरी में है ऐसा हम बोलेंगे तो strong यानि positive stronger comparative degree और strongest है वो क्या है यह क्या उते हैं सुपर लेंगे है रंप सुपर लेगी थाई वो ऑग बो झाल झाल थ्री डिग्रीज और कम्पिरिशन वाई नी कॉंसी थी? कोजी नी थी सेकंड है वो हैंड कम्परेटिग डिग्री और जो थार है वो हैंड सुपारेटिव डिग्री तीन तरस्ते कम्पिरिशन लिए जाता है नो कम्पिरिशन यानी पोजी डिग्री बिट्वीन तू पर्शन और थी यानी पंपन सुपारेटिव डिग्री डिग्रैंड करते के बीच में कम्पिरिशन होत हुआ virtually सुपारीटिव इंढेंगर रखते हैं पोजीटिव डिग्री कंपरेटिव डिग्री त्मिटीड पर्शन रखते हैं जो देखेंगे वित एक्जाम्बस नाओ पहली जो देखेंगे है वो फाल सी है पोसिटीव जिए तो पोसिटीव देखेंगे क्या सो करती है तो एक्जाम देनोट्स तो इस सीम्पले देनोट्स बाइब कि500 देखेंगे बाइबी, बारड टेखेंगे अर रडे सीम्पले सुट लूओ पन्यूज़्थ नाओ लीज़िए झाल जूज़ कि चल्होन देखेंगे आन्वम्पले से वित आफी नागे कृश्शो чтоб लाज़िए इन दो थीग वर परसंग भी स्पीड एलाओ तो जो भी धीग और जो भी परसंग में बारे में हम बात करें हूँ उसके अंदर कुछ quality का existence है उसके अंदर कुछ quality है वो दिखाने के लिए हम positive degree है वो यूज़ करते हैं तो it is used when no comparison is right it is used when no comparison is right जब कोई भी comparison ना किया गया हो इतना simply बताया गया हो के यह जो भाशन है उसके अंदर यह quality है यह quality का existence है उसके अंदर वो दिखाने के लिए हम जो positive degree है वो यूज़ करेंगे कि यह जब कोई भी comparison ना हो तब positive degree यूज़ होती है जैसे कि आमने example आगी sentence में देखा है था कि असोपी ज़र strong हो है यहां कि ज़र strong है वो positive degree में इसा आप बोल सकते हैं कि असोप है वो यह strong हो है तो असोप के अंदर strong जो quality है वो उसके अंदर simply उसके अंदर वो quality है वो quality का existence है वो ही सोप करता है इसमें किसी के साथ comparison नहीं किया गया है इसलिए यह जो है वो क्या मिलेगा उसको positive degree में है ऐसा बोलेगे तो लिटनों पेले positive degree का ओली आपी ।ог इसमेंड़ों है ओली नहीं झेह ढहिए theया उसके में है झाल झाल अब आप नेश लिखे रें, नईश एलो हैं कम परेजिन दिनुएंगें कर दो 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 कर पोजिटीव ओके तो यह जो है वो क्या बताता है कॉम्परेटिव निग्री तो कॉम्परेटिव निग्री में कि कोई question के अंदर कोई things के अंदर कोई quality है यह वो पोजिटीव से थोड़ी degree of the quality higher है किना क्वालिटी की जो मात्रा है वो पोजिटीव से थोड़ी क्या है हाय है यानि ज्रादा है उपर है तो हम कॉन सी comparative degree use करेंगे यह यह को वक्ति ओई पिदों से और यह व्रादा है यह थामेंज्गेंगे, गाम लूज्टीव नादा CT yम करेंग अंदर कने this लूजिज परिवन कोम से थैस तूबज्गेंगे करेंगे ना पहली में फेर से आवयरा है नहीं हुआ की तो याण बो पारसन हो, उसके पीश में आहाम कंपेर करना हो तुँ हम कमपेरेंग के कर दीलिगर скरें जशे कि हम ने देखा कि असोख और बाली है ना, रिचिन गोनके बीच में दो पार्सन के बीच में कंपेरेंग जटनका ना है तो जैसे कि बली is stronger than usher, यहां पी क्या हो गया, stronger यानि बली है, उसमें strong हानी की जो डिग्री है, वो असम से higher है, यानि ज्यादा है, और यह जो डिग्री है, इसकों क्या बलेंगे comparative degree, जो दो परशन के पीछ में ही comparison करने के लिए use होई है, तो strong है, वो positive है, positive से थोड़ी ज्यादा, है ना, तो इसकों बलेंगे stronger, क्या बलेंगे stronger, यह stronger है, वो क्या है, comparative डिग्री है, तो यह आप नहीं पेलिखनों, झाल झाल नेक्स्ट देखेंगे हां नेक्स्ट जो है सुपलेटिक डिग्रेंड तो हो जो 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 जी लिए है कमपलेटिक है उससे भी ज्यादा आईएश्ट डिग्रियों पालेटिक सबसे ज्यादा मात्रा में जिसके अंदर कोई भी पालेटिक हो उसको हम सव करने के लिए सुपलेटिक डिग्रियोज करेंगे फुपलेटिक डिग्रियों य्याद ऑलेटिक इत待त П लिए सोपलेटिक डिग्रियों हाई रिज यानिक सबसे ज्यादा डिग्री अव क्वालिटी कोई भी पर्षान कोई भी धिंस के अंदर हाई येस्ट मात्रा में कोई भी क्वालिटी सबसे ज्यादा डिग्री में कोई भी क्वालिटी अविलेबल है तो उसको सहोगाने के लिए सुपरलेटर की रियूज करेंगे इटिस यूज वेंड मोर थेन तो अबजेट्स करेंगाईल जएः ये इस करेंगे बादान वे लिए फियाद देनाय क्वालिटी आप आंपट वे शेशैं कर दो प्काबने प्ता में करेंगेग्me कि कोई भी दो अब्जेक गीरी परिश से भेलाइनर,ınd अब्ज़ेकिंस करते थे लेकिन यहाँ प्रिश마टोय परिशर होगी चकुछ सबसे ज्यादा अब 카्यी में कोई भी क्वारीशक जाय हो और comparison है वो more than two objects से होना चाहिए यह ज़्यादा objects के बीच में जब comparison किया जाए ना कोई भी दो बोई है class इसके बीच में comparison किया जाए तो परेखें दिब्री उसकरें लेकिन पूरे class के comparison के है पूरे class के सभी boys के बीच में comparison किया जाए या फिर girls and boys सभी के भी इसमें comparison किया जाए तो हम क्या याउस करेंगे सुपर लेकि दिब्री यूस करेंगे तो हम इसमें आगे example देखा था कि असोख है वो stronger है बली है वो असोख से ज्यादा strong है stronger है लेकिन तीनों में जो strong कौन है अनी ले इससे strongest है तो बले अनी ले असोख दीनों में से अनी है वो सबसे ज्यादा यानी strong होने की जो इसकी मात्रा दीनों में से सबसे ज्यादा इसमें है अनील में है वो सो करने के लिए हम सुपर लेकिन है strongest है वो सुपर लेकिन विद्री में है ऐसा हम बोल सकते हैं तो यह सुपर लेकिन विद्री है वो भी आप अपने मुद में लिख लो झाल झाल कि आप सभी को किनो जो कंपेरेजन, degree of comparison है, वो समझने आगी होगी. हमने आप example दिनके था उसके कोंसा, कौनसा सभी में strong, strong होने की quality थी, सभी में थी, तो पहला यह जो था, यह असोग है. असोग है उनके आड़े, strong है, फिर असोग और भूस्रावान का बली, यह असोग और यह बली. तो अब यह दोनों के बीच में strong जो क्वाली के उसको लेकर अंपरिसम हुआ, तो बता चला, कि बली है वो असोग से ज्यादा, stronger है इसके अंदर यह वाली की असोग से तोड़ी ज्यादा है, ज्यादा मात्रों में, ओके, और धर्ट जो में उनके लिए, वो कौन था, तो है तीन थे, असोग, बली, एंड अनि, जो तीनों, तो इसमें बली है, वो ज्यादा stronger था इससे, अब तीनों में से सबसे ज्याद जो strongest है, सबसे ज्यादा जो बलवान है, strong है, वो कौन है, अनिल है, तो अनिल है, वो strongest है, ऐसे हम करेंगे, तो यह क्या हुई, positive degree हुई, बली, इसमें कोई भी comparison नहीं किया रहे है, अशोग के अंदर strong, जो quality है, वो है, इसके अंदर यह quality का existence है, वो ही सो करता है, कोई भी comparison नहीं हुपर है, इसको क्या होलेंगे, positive degree, यहाँ पे दो परशन के बीच में comparison हुआ, अशोग के बली, अशोग मली है, वो अशोग से थोड़ा, ज्यादा, क्या है, stronger, इसको अंदर बोला, stronger, इसको अंदर बोलेंगे, comparating degree, है ना, इसमें दो परशन के बीच में यह comparison हुआ, अब यहाँ पे तीनों के बीच में comparison हुआ, दीनों मैंसे अनी लेवल सकते ज्यादा strong है, तो उसको हम बोलेंगे strongest, तो दो से ज्यादा जब लोगों के बीच में things के, बीच में objects के बीच में comparison किया जाए, इसको हम क्या मोले पॉजिटीव, कमपरेटिव एड़ स्ट्रोंग, स्ट्रोंगर, स्ट्रोंगर, आपैं अटिस्टूट समझ में आया, यह है वो पॉजिटीव है, दो के किसमें comparison हो, तो कमपरेटिव पीच में लेगी, दो से ज्यादा पर लेगी दूजिए, अब्जेक्स के बीछ में कंपेरिजन हो तो उसको हम बोलेंगे सुपा लेने देंगे तो जो जो आपने लिखा है वो फिर से एक बाद रीट कर चाओ और अपने माइंड में फिर से उसको लाओ और यार कहना जाते हैं तो समझू ओके थेंक यू